हेलो स्टूडेंट, नमस्कार, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल rpsc adda पर। और guys, CBSE accountant, junior accountant और अकाउंट ऑफिसर, ये तीनों के फॉर्म तो भर चुके हैं। आप सब लोगों ने अपनी अपनी एलिजिबिलिटी के हिसाब से इसके फॉर्म भर दिए होंगे। अब हम सब जानते हैं कि फॉर्म भरने की डेट के बाद में हमारे पास में दो से तीन महीने का समय होता है और इस कम समय में हमें तैयारी करनी होती है। जब समय कम होता है, सिलेबस बहुत बड़ा होता है, तो जरूरत होती है एक सही गाइडेंस की, एक सही मार्गदर्शन की, क्योंकि उसी के साथ में हम अपनी मंजिल को पा सकते हैं। तो इस सेशन में हम लोग चर्चा करेंगे कि कैसे सही समय पर एक सटीक रणनीति के साथ में आप अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित कर सकते हैं, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। लेकिन यस, अगर आप इन तीनों में से किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए हमने एक व्हाट्सएप ओपन चैट कम्युनिटी बना दी है, जहां चैट ओपन रहती है। आपके जैसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो वहां मिल जाएंगे। एलिजिबिलिटी से संबंधित कोई दिक्कत, डाउट है या एक्सपीरियंस से संबंधित कोई डाउट है तो वहां पे आप पूछ सकते हैं। हमारे नोट्स वहां पे आपको मिल जाते हैं, हमारे एक्सपर्ट वहां मिल जाते हैं, जिनके साथ में आप कम्युनिकेट करके अपनी तैयारी को बहुत अच्छे मुकाम पे ले जा सकते हैं। और जुड़ना चाहते हैं अगर आप हमारे साथ में कॉमर्स की सर्वश्रेष्ठ एक्सपीरियंस फैकल्टी टीम के साथ में, जिन्होंने आज तक कई सिलेक्शन दे दिए हैं कॉमर्स के क्षेत्र में, फर्स्ट रैंक तक भी हमने दी हुई है, तो गाइस जुड़ सकते हैं। उत्तराखंड हो, मध्य प्रदेश हो, राजस्थान हो, हर स्टेट में हमने अपना डंका जो है वो बजाया है। तीनों कोर्स तो अवेलेबल है ही। अकाउंटेंट बहुत कम प्राइस में वन फोर डबल नाइन में, जूनियर अकाउंटेंट सेवन डबल नाइन में, क्योंकि कोर्स छोटा है, और अकाउंट ऑफिसर वन ट्रिपल नाइन में है। कंप्लीट बाइलिंगुअल कोर्स है, वीडियोस हैं, एमसीक्यूज हैं, आपको कुछ भी इसके अलावा नहीं पढ़ना है। फिल्टर मटेरियल जरूरत है भी आपको, क्योंकि समय कम है। इस कम समय में बहुत सारा पढ़ोगे, सिलेबस नहीं होगा, क्योंकि रिवीजन उतना ही इंपॉर्टेंट होता है जितना कोर्स कंप्लीट करना होता है। अब चलिए मैं बात करता हूं सर, सारी बातें हो चुकी हैं, आप तो ये बताओ सर तैयारी कैसे करें। तो तीन एग्जाम है। सबसे पहले बात करते हैं सबसे टफेस्ट एग्जाम, जो कि आपका अकाउंट ऑफिसर का है, जो अलग-अलग फेज में होगा, अलग-अलग, आ, टीयर में होगा। टीयर वन में ऑब्जेक्टिव आपका होगा, तो ये आपको यहाँ पे आप देखिएगा ये पूरा सिलेबस जो है वो आपको दे रखा है। एक बात मैं बता दूं, चाहे आप अकाउंटेंट की तैयारी कर रहे हैं, चाहे जूनियर अकाउंटेंट की कर रहे हैं या अकाउंट ऑफिसर की कर रहे हैं, आप सभी के लिए एक तो हमने कॉम्प्लीमेंट्री दो सौ से भी ज्यादा घंटों का कंटेंट आपको कॉम्प्लीमेंट्री दे रहे हैं इस फीस में।
मात्र हजार पंद्रह सौ रुपए की फीस हम ले रहे हैं, उसमें कॉम्प्लीमेंट्री कंटेंट दे रहे हैं। और वो कॉम्प्लीमेंट्री कंटेंट में क्या दे रहे हैं पता है आपको? हम रीजनिंग दे रहे हैं, मैथमेटिक्स दे रहे हैं, हिंदी इंग्लिश दे रहे हैं, कंप्यूटर दे रहे हैं, जो आपके हर एग्जाम में आ रही है, चाहे अकाउंट ऑफिसर हो, चाहे अकाउंटेंट हो, चाहे जूनियर अकाउंटेंट हो। आप देख सकते हैं ये आपका यहाँ पे टीयर वन में सबसे पहले अकाउंट ऑफिसर वाले ये एग्जाम देंगे, फिर रिटर्न एग्जाम होगा। रिटर्न एग्जाम में इतना बड़ा सिलेबस है, मैं आपको बता दूं कि इन तीनों वैकेंसी के लिए अकाउंटेंसी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो अकाउंटेंसी के रेगुलर बेसिस पे एमसीक्यू सेशंस चल रहे हैं डॉक्टर रजत खंडेलवाल के सुबह सवा नौ बजे। तो जो लोग ज्वाइन नहीं कर रहे हैं वो जरूर से ज्वाइन कर लें, है ना। बहुत जल्दी इसी यूट्यूब चैनल पर आपके प्रीवियस ईयर के पेपर भी हम लोग सॉल्व करवाएंगे, ताकि एक आपको आइडिया लगेगा कि कैसे क्वेश्चन जो है वो आप लोगों से पूछे जाते हैं। ठीक है, ये बात हो गई किसकी, अकाउंट ऑफिसर की बात हो गई है। इसके बाद में हम यहां बात करते हैं किसकी, और इनकम टैक्स, जिन जिन के सिलेबस में इनकम टैक्स है आपको बता दूं, इनकम टैक्स की latest income tax assessment year चौबीस पच्चीस के हिसाब से जो इनकम टैक्स है उसकी लाइव क्लासेस चल रही है। ऑल्टरनेट डेज में शाम को साढ़े चार बजे हमारी एप्लीकेशन पे क्लासेस चल रही है। तो जो भी जुड़ना चाहते हैं जुड़ जाइएगा। अब देखिए बात करते हैं अकाउंटेंट की। सर अकाउंटेंट की तैयारी कैसे करें, यहां पे एक अच्छी रणनीति आप बना सकते हैं। अगर आप अपने सिलेबस को देखते हैं तो सिलेबस चार अलग-अलग पार्ट में बटा हुआ है। अब चार पार्ट का टोटल वेटेज 150 नंबर का है और इस 150 नंबर से अकेले अकेले 90 नंबर का वेटेज आपका पार्ट फोर का होने वाला है, लगभग लगभग 60%। तो मैं आपको बता दूं, आपके पास होने में आपका सब्जेक्ट का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। सब्जेक्ट में आप ध्यान से देखिए किस किस पे फोकस करना है। फाइनेंशियल अकाउंटिंग है जिसके एमसीक्यूज हम आपको दे रहे हैं, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्स बहुत बढ़िया तरीके से हमारे faculty chartered accountant Arpit Rajawat sir ने पढ़ा रखी है, और नई टैक्स जो है वो डॉक्टर राहुल सर अभी पढ़ा रहे हैं। कॉस्टिंग टेक्निक, ऑडिटिंग है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट है, ऑपरेशन प्रोजेक्ट एंड मैनेजमेंट है, कंप्यूटर एप्लीकेशन बिजनेस सिक्योरिटी है। सिलेबस बहुत बड़ा है लेकिन वेटेज भी अच्छा खासा है, तो अपने सब्जेक्ट पे बहुत अच्छे से कमांड करनी है। और ये जो पोर्शन है आपका जिसमें करंट अफेयर्स आ रहा है, स्कूल एजुकेशन है, रीजनिंग मैथमेटिक्स है और हिंदी इंग्लिश है, इस पे आप अच्छे से फोकस करना। स्पेशली रीजनिंग एक अच्छा स्कोर आपको दिला सकता है, हिंदी इंग्लिश में भी एक अच्छा स्कोर आप कर सकते हैं। करंट अफेयर्स के लिए कोई बुक लेके आ जाओ जहां पे लास्ट एक साल का करंट अफेयर्स हो और डेली बेसिस पे एक एक पेज जो है वो पढ़ना स्टार्ट कर दो आप, वहीं से आप करंट अफेयर्स को जो है वो कवर कर सकते हैं। लेकिन यस, उसी तरीके से आप लोग प्लान कीजिएगा। जूनियर अकाउंटेंट की बात करते हैं, यहां पे भी 120 नंबर का है। 120 नंबर में से 60 मार्क्स आपके अकेले कॉमर्स के हैं, मतलब 50% वेटेज कॉमर्स का है। यहां पे भी आपका मेन जो की रोल है वो कॉमर्स वाला ही प्ले करेगा, ये सारा है। और इसमें भी सबसे इंपॉर्टेंट रोल है अकाउंटेंसी का, जिसके रेगुलर बेसिस पे एमसीक्यूज बहुत सारे हो चुके हैं, बहुत सारे अब होंगे। तो जिन्होंने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है गाइज वो कर लेना। अब मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं, अगर आप कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, सीबीएसई, एनवीएस, ईएमआरएस तीनों की तैयारी कर रहे हैं। ईएमआरएस की अकाउंटेंट बहुत जल्दी आने वाली है, एनवीएस की ऑडिट असिस्टेंट आई हुई है और सीबीएसई में अकाउंट, जूनियर अकाउंटेंट और अकाउंट ऑफिसर तीनों आई हुई है। तीनों के लिए अलग-अलग फीस दोगे तो हमारे एप्लीकेशन पे ये सब मिला के जो कोर्सेज हैं वो दस हजार से भी ज्यादा के हैं। अलग-अलग फीस नहीं देनी है, एक कोर्स ले लो, सबकी तैयारी एक साथ हो जाएगी। हजार घंटों से भी ज्यादा का कंटेंट आपको, हजार नहीं पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, सत्रह सौ घंटों का कंटेंट आपको मिल रहा है। इस तो सबकी फीस आपकी जो है वो टू ट्रिपल नाइन है। तो तीन हजार रुपए में दस हजार का कोर्स आपको मिल रहा है। अलग-अलग लेना चाहते हो अलग-अलग ले लो। अब सुनो ध्यान से मैं क्या बोल रहा हूं, जैसे CBSE junior accountant, अब CBSE junior accountant का जब आप कंटेंट देखते हो ना तो आप देखिए कॉम्प्लीमेंट्री कंटेंट दे रखा है दो सौ बीस घंटों का। दो सौ बीस घंटों का कॉम्प्लीमेंट्री कंटेंट है जिसमें Hindi, English, reasoning, mathematics, computer सब कुछ दे रखा है। बहुत व्यवस्थित तरीके से पढ़ सकते हो। देखो जैसे संधि है तो संधि की ई बुक भी डाल रखी है, एमसीक्यू भी डाल रखे हैं, तो बहुत सिस्टमेटिक तरीके से ये पूरा सिलेबस दे रखा है और इसके बदले में कोई चार्ज नहीं है। इसमें कुछ चीजें बहुत कम, मुझे लगता है नब्बे परसेंट हमने आपको दे दिया है, लेकिन इसमें कुछ चीजें बाकी रहे तो आप हमें मत बोलना, हम इसके कोई पैसे आपसे नहीं ले रहे हैं। पैसे ले रहे हैं हम किसके पैसे ले रहे हैं, यहाँ पे फाइनेंशियल अकाउंटिंग के मेनली पैसे ले रहे हैं। गवर्नमेंट अकाउंटिंग की रिकॉर्डिंग अभी चल रही है, ये भी आपको मिल जाएगा। तो होप सो गाइज आपको सारी बातें समझ में आ गई होगी। अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट है जो जुड़ना चाहते हैं हमारे साथ में, है ना, तीनों कोर्स परचेस करना चाहते हो तो अलग-अलग परचेस मत करना, कॉम्बो ले लेना, तो एनवीएस ऑडिट असिस्टेंट और ईएमआरएस अकाउंटेंट भी उसमें कवर हो जाएगा। तो मुझे नहीं लगता कि इस कंटेंट के अलावा आपको और कुछ भी और पढ़ने की जरूरत होगी। फिर भी कोई टेक्निकल इशू है तो इस नंबर पे आप हमसे कांटेक्ट जो है वो कर सकते हैं। रेगुलर बेसिस पे टेलीग्राम में एक दिन हिंदी के क्वेश्चन और एक दिन इंग्लिश के क्वेश्चन कल से शुरू होने वाले हैं। तो जिन्होंने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है, नीचे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का भी लिंक है, उसे भी ज्वाइन कर लो, टेलीग्राम का भी लिंक है, उसे भी ज्वाइन कर लो। और कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, एक भी सिंगल वीडियो कॉमर्स का मिस नहीं करना चाहते तो इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल पाए। होप सो ये वीडियो आप सभी के लिए यूजफुल इफेक्टिव रहा होगा। मैं ले रहा हूं आपसे फिलहाल के लिए विदा। थैंक यू सो मच आप सभी का मेरे साथ इस वीडियो में जुड़ने के लिए। मिलेंगे फिर से कुछ ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।